Hello MSc, welcome back to my channel. तो आज के वीडियो लेक्चर पर हमने क्या चीज डिस्कस करनी है, तो देखिए हमने स्टार्ट की थी INORGANIC CHEMISTRY की यूनिट जो है आपकी electronic spectra and magnetic property of a transition metal complex. Okay, इस यूनिट के हम लोग इलेवेंथ लेक्चर पर पहुँचे हैं और आज के इलेवेंथ लेक्चर पर जो टॉपिक हमने डिस्कस करना है वो है आपका calculation of D Q B N parameter. Okay, अब ये calculation of D Q B parameter है क्या, ये कहाँ से आ रहा है, क्या इसका यूज है, पहले मैं आपको वो डिस्कस कराती हूँ। देखो हुआ ये है कि अगर आप इस यूनिट के प्रीवियस लेक्चर को एक बार रिकॉल करेंगे तो हमने क्या किया था, एक ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स के लिए दो टाइप की कोरिलेशन डायग्राम को डिस्कस किया था। ओके, कौन कौन से, पहला था आपका ऑर्गल डायग्राम, दूसरा था आपका टनाबे सुगेनो डायग्राम। ओके, अब होता ये है कि अगर आप ये दोनों डायग्राम को कंपेयर करेंगे तो आपको पता है टनाबे सुगेनो डायग्राम ज्यादा अच्छा रहता है। तो अगर हम लोग क्या है किसी भी ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स के लिए टनाबे सुगेनो डायग्राम को ड्रॉ करते हैं तो उस डायग्राम की हेल्प से हम लोग क्या कर सकते हैं, उस पर्टिकुलर कॉम्प्लेक्स के लिए ये सारी वैल्यूज को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। कौन कौन सी वैल्यू, पहली वैल्यू है आपकी Dq। अभी Dq क्या है, कैसे निकालेंगे हम वो भी डिस्कस करेंगे। बस अब जितना समझो कि हम लोग क्या है किसी भी कॉम्प्लेक्स के लिए अगर हम टनाबे सुगेनो डायग्राम को ड्रॉ करते हैं, कोरिलेशन डायग्राम को ड्रॉ करते हैं, वो भी पर्टिकुलरली कौन सा, टनाबे सुगेनो डायग्राम, तो उस डायग्राम की हेल्प से हम लोग क्या कर सकते हैं, उस पर्टिकुलर कॉम्प्लेक्स के लिए Dq की वैल्यू, B यानी कि रैकी पैरामीटर की वैल्यू और साथ ही साथ बीटा यानी कि Nephelauxetic रेशियो की वैल्यू को भी प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो ये सारे कैलकुलेशन किसके अंदर इन्वॉल्व हो रहे हैं, applications of Tanabe Sugano diagram. Okay, और ये चीज मैंने आपको यहाँ पर इसलिए बताई क्योंकि मे भी आपसे क्वेश्चन क्या है, सीधे पूछ ले कि calculation of D Q B N parameter explain करो, मे भी आपसे क्वेश्चन कुछ इस टाइप से पूछ ले कि टनाबे सुगेनो डायग्राम की एप्लीकेशंस बताइए। ओके, तो हो सकता है कैसे भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, बट अगर applications of Tanabe Sugano diagram पूछ लेते हैं देन आप ये समझ लीजिए कि आपसे calculation of D Q B N parameter पूछा गया है। क्यों? क्योंकि ये जो, अ, कैलकुलेशन हम लोग करते हैं ये सिर्फ हम लोग टनाबे सुगेनो डायग्राम की ही हेल्प से कर सकते हैं। अगर हम किसी भी कॉम्प्लेक्स के लिए टनाबे सुगेनो डायग्राम ड्रॉ करते हैं उसी डायग्राम की हेल्प से हम लोग, उसी कोरिलेशन डायग्राम की हेल्प से हम लोग ये वैल्यूज भी प्रिडिक्ट कर सकते हैं। इसीलिए ये सारी जो कैलकुलेशन है ये क्या रहती है, applications of Tanabe Sugano diagram रहती है। ओके, इतनी चीज क्लियर आई। अब मैं आपको पर्टिकुलरली बताती हूँ हमने आज के इस लेक्चर में करना क्या है। ठीक है, इस लेक्चर पे हमने क्या करना है, हम अलग-अलग टाइप के ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स का एग्जाम्पल लेते हुए चलेंगे, जहाँ पर हमारा जो मेटल आयन है वो अलग-अलग कॉन्फ़िगरेशन शो कराएगा। डी वन से डी नाइन अलग-अलग टाइप के कॉन्फ़िगरेशन शो कराएँगे। उनके लिए हम लोग टनाबे सुगेनो डायग्राम हमने डिस्कस किए। मैं जैसे आपको सीधे डायग्राम के थ्रू दिखाऊँगी, वहाँ कैसे डायग्राम बना वो हम डिस्कस नहीं करेंगे, मैं आपको जस्ट सीधे डायग्राम दिखाऊँगी और उस कोरिलेशन डायग्राम की हेल्प से हम लोग क्या निकालेंगे, D Q B N parameter की वैल्यू। तो फर्स्टली आप समझो Dq क्या होता है, हमने Dq की वैल्यू निकालनी है। ठीक है, तो Dq क्या होता है, तो आप जिसको आपको मैं ये Dq ऐसे समझाती हूँ। हम क्या है ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स की बात कर रहे हैं और हमें पता है ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स में जो मेटल आयन है उसका डी शेल को हम स्प्लिट कराते हैं, उसकी तो हम लोग स्प्लिटिंग कराते हैं। तो अगर सपोज के लिए मैं बोलूं कि जो मेरा ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स है उसमें जो मेरा डी शेल है वो दो पार्ट में स्प्लिट कर दिया। पहला पार्ट है मेरा ईजी और दूसरा है मेरा टी टू जी ओके अभी यहाँ मैंने मल्टीप्लिसिटी वगैरह कुछ नहीं लिखाई है तो मैंने एन मल्टीप्लिसिटी यहाँ पर शो किया ओके अब होता क्या है कि ये जो मेरी स्प्लिटिंग है, अगर मैं इस स्प्लिटिंग में, अगर मैं पूछूँ कि इस स्प्लिटिंग ये जो मैंने स्प्लिटिंग कराई है, इस स्प्लिटिंग जो मैंने कराई है, इसके लिए एनर्जी की वैल्यू क्या है तो मैं क्या करूँगी, इन दोनों एनर्जी लेवल का डिफरेंस निकालूँगी, जिसे हम डेल्टा ओ से रिप्रेजेंट करते हैं। देखो आपको ये चीज़ माइंड पे है ना कि टेनाबे सुगेनो डायग्राम जो है वो सिर्फ़ ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स के रिस्पेक्ट में बनता है। तो यहाँ जो हमारी क्रिस्टल फ़ील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी होगी, वो हमारी डेल्टा ओ होगी। डेल्टा ओ मतलब crystal field splitting energy in octahedral compound. अगर ये डायग्राम हम टेट्राहेड्रल कंपाउंड के रिस्पेक्ट में बनाते तो हम यहाँ पर को डेल्टा टी यूज़ करते हैं ओके तो होता क्या है कि अगर मैं ये दो एनर्जी लेवल के बीच में एनर्जी डिफरेंस पूछूँ तो मेरा कितना डिफरेंस होगा? डेल्टा ओ डिफरेंस होगा ओके और इसी डेल्टा ओ के लिए जो हम लोग ये जो एनर्जी डिफरेंस है, इसके लिए जो हमारी यूनिट होती है, इसी की यूनिट को हम क्या बोलते हैं? डेल्टा क्यू यानी कि डेल्टा क्यू क्या है? आपकी यूनिट है, किसकी? क्रिस्टल फ़ील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी की यूनिट है और आपने इसी की वैल्यू को आपने कैलकुलेट करना है ओके अब Dq की वैल्यू को आप कैलकुलेट कैसे करते हैं? बहुत आसानी से आप इसकी वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। कैसे करेंगे मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे अभी अभी मैंने आपको बोला कि डेल्टा ओ क्या है, मतलब Dq क्या है आपकी डेल्टा ओ की, यानी कि crystal field splitting energy in octahedral complex की यूनिट है। यानी कि अगर आपने Dq की वैल्यू को कैलकुलेट करना है तो DO की ही हेल्प से आपको Dq की वैल्यू को कैलकुलेट करना होता है, ठीक है। कैसे करना होता है? देखो इन दोनों के बीच में रिलेशन होता है। रिलेशन कैसा होता है कि अगर आपको डेल्टा ओ की वैल्यू पता चल जाए ना, तो डेल्टा ओ की वैल्यू किसके इक्वल होती है? टेन डी क्यू के इक्वल होती है। यानी कि आपने अपने कॉम्प्लेक्स के लिए डेल्टा ओ की वैल्यू निकालनी, यानी कि क्रिस्टल फ़ील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी आपने निकालनी है। अगर आप क्रिस्टल फ़ील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी निकाल देंगे तो ये क्रिस्टल फ़ील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी किसके इक्वल होगी? टेन डी क्यू के इक्वल होगी। और अगर आपने पर्टिकुलरली टेन डी क्यू के बदले डी क्यू पर्टिकुलरली निकालना है तो आप क्या करेंगे? D Q is equal to delta O upon क्या कर देंगे? टेन कर देंगे। तो आपको डी क्यू की वैल्यू आसानी से मिल जाएगी, ठीक है। तो आज के लेक्चर पे डी क्यू के साथ साथ हमने किसकी वैल्यू निकालनी है? डेल्टा ओ की वैल्यू, क्योंकि अगर डेल्टा ओ नहीं निकलेगा तो डी क्यू नहीं निकलेगा। तो पहले डेल्टा ओ निकालेंगे, देन हम लोग डी क्यू की वैल्यू निकालेंगे, ओके। दूसरी जो वैल्यू हमने कैलकुलेट करनी है वो आपकी क्या है? बी। बी यानी कि क्या होता है? रैके पैरामीटर, ओके। तो दूसरी वैल्यू जो हमने कैलकुलेट करनी है वो है बी। बी यानी कि रैके पैरामीटर, जो आपको क्या दिखाता है? इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन के बारे में बताता है, ठीक है। तो कॉम्प्लेक्स के लिए आपकी बी की वैल्यू क्या है ये भी हम कैलकुलेट करेंगे। और लास्टली जो हमने वैल्यू कैलकुलेट करनी है वो है आपकी बीटा की, ठीक है। बीटा आपका क्या होता है? बीटा मतलब होता है आपका Nephelauxetic रेशियो। इसकी वैल्यू किस पे डिपेंड करती है? इसकी वैल्यू टोटली डिपेंड करती है बी पे। बी यानी कि रैके पैरामीटर की वैल्यू पे। अगर आपके किसी कॉम्प्लेक्स के लिए बी की वैल्यू कैलकुलेट नहीं कर सकते, यानी कि बी की वैल्यू, बी आपको क्या बताता है? इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन। तो अगर किसी कॉम्प्लेक्स में इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन नहीं हो रहा है तो उस कॉम्प्लेक्स के लिए आप बी तो नहीं निकाल सकते, और अगर बी ही नहीं निकाल सकते तो आप बीटा भी नहीं निकाल पाएँगे, यानी कि उसके लिए Nephelauxetic रेशियो भी नहीं निकाल पाएँगे। क्यों? क्योंकि Nephelauxetic रेशियो की जो वैल्यू होती है वो किस पे डिपेंड करती है?
बी पे। कैसे होती है? बीटा इज इक्वल टू क्या होता है? B complex upon B free ion okay तो आपको क्या है, बीटा की वैल्यू अगर आपने निकालनी है तो आपको बी की वैल्यू पता होनी चाहिए, यानी कि रैके पैरामीटर की वैल्यू पता होनी चाहिए। अगर रैके पैरामीटर की वैल्यू ही नहीं है तो आप बीटा की वैल्यू नहीं निकाल सकते। तो ये तीन वैल्यूज को आज के लेक्चर पे हमने डिस्कस करना है अलग अलग टाइप के कॉम्प्लेक्स के लिए जो अलग अलग टाइप के कॉन्फ़िगरेशन में एग्जिस्ट कर रहे हैं। इतनी चीज़ क्लियर आई? तो अब हम पर्टिकुलरली बात करते हैं एक एक कॉन्फ़िगरेशन को हम स्टार्ट करते हैं। पहले मैं इनको इरेज कर लेती हूँ। तो पहला कॉन्फ़िगरेशन है हमारा D1 यानी कि सपोज़ जो मेरा ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स है ना, वहाँ पे जो मेरा मेटल आयन है, वो मेरा D1 कॉन्फ़िगरेशन का है। तो अगर D1 कॉन्फ़िगरेशन का कॉम्प्लेक्स मेरे पास है तो उस केस में मेरी Dq की वैल्यू बी की वैल्यू और रैकी सॉरी Nephelauxetic रेशियो की वैल्यू मेरी क्या होगी, ठीक है? तो अब देखो, अब आपको दो पॉइंट और समझने उन दो पॉइंट को अगर आप समझ जाएँगे तो चार कॉन्फ़िगरेशन आप आसानी से क्लियर कर लेंगे, ठीक है? कौन कौन से पॉइंट? तो पहला पॉइंट आपको ये चीज़ माइंड पर रखना है कि सपोज़ आपका जो ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स है, इसमें जो आपका मेटल आयन है, इसका कॉन्फ़िगरेशन अगर D1 या फिर D9 रहा, क्या रहा? D1 या फिर D9 रहा तो उस केस में आपको इन तीनों वैल्यूज़ में से सिर्फ़ एक वैल्यू को प्रिडिक्ट करना होता है और वो वैल्यू क्या होती है? सिर्फ़ Dq यानी कि आपने क्या है, अगर आपका ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स में मेटल का कॉन्फ़िगरेशन D1 या फिर D9 है तो उस केस में सिर्फ़ आपको Dq की वैल्यू और डेल्टा O की वैल्यू कैलकुलेट करनी होती है। B की वैल्यू और बीटा की वैल्यू इस केस में आप कैलकुलेट नहीं करते। क्यों? क्योंकि D1 और D9 के केस में B यानी B आपका मतलब क्या हुआ? रैके पैरामीटर जो आपको क्या एक्सप्लेन करता है? इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन। तो D1 और D9 के केस में B की वैल्यू कैलकुलेट नहीं होती, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन नहीं होता है, जिसकी वजह से क्या है, हम लोग D1 और D9 कॉन्फ़िगरेशन वाले ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स के लिए रैके पैरामीटर B की वैल्यू कैलकुलेट नहीं कर सकते। और मैंने अभी आपको जो फॉर्मूला बताया इसीलिए बताया क्योंकि आपको मैंने क्या बोला, बीटा की वैल्यू टोटली किस पे डिपेंड करती है? बी पे। तो अगर बी की ही वैल्यू नहीं है तो बीटा की वैल्यू तो होगी नहीं। तो यही चीज आपने माइंड पर रखनी है कि अगर आपका जो ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स है उसमें अगर D1 और या फिर D9 कॉन्फ़िगरेशन है तो उस केस में आपने सिर्फ़ Dq की वैल्यू और डेल्टा O की वैल्यू निकालनी है, B की वैल्यू और बीटा की वैल्यू आपको कैलकुलेट करने की कोई भी नीड नहीं होती है, ठीक है। तो पहली चीज आपको ये समझ में आए तो ये पॉइंट आपने अपने माइंड पर रखना है, ठीक है। दूसरा पॉइंट आपको क्या माइंड पर रखना है कि अगर इन कॉम्प्लेक्स में, जैसे मैंने बोला कि सिर्फ आपको डेल्टा क्यू की वैल्यू निकालनी है, डेल्टा क्यू की वैल्यू कहाँ से निकलेगी, जब आप डेल्टा ओ की वैल्यू निकालेंगे, जैसे अभी मैंने आपको बताया, क्योंकि ये दोनों आपस में रिलेट करते हैं। डेल्टा ओ की वैल्यू पता है तो डेल्टा क्यू की वैल्यू आपको, सॉरी डी क्यू की वैल्यू आपको खुद ब खुद पता चल जाएगी, ठीक है। तो अगर मैंने जैसे ये बोला कि इन दोनों कॉन्फ़िगरेशन में सिर्फ आपको डेल्टा ओ की वैल्यू निकालनी है, तो ये डेल्टा ओ की वैल्यू कहाँ से आएगी वो आपको दूसरा पॉइंट बताता है। आप जस्ट यहाँ पर देखो, होता दूसरा पॉइंट यही लिख देते हैं। देखो अगर सपोज आपका जो ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स है उसमें जो मेटल आयन जो है आपका, अगर इसका कॉन्फ़िगरेशन D1 या फिर आपका डी सिक्स या फिर आपका डी फोर या फिर डी नाइन है ओके तो इन कॉम्प्लेक्स के लिए एक चीज़ कॉमन है कॉमन क्या है? कि अगर आप इन कॉम्प्लेक्स के लिए टनाबे सुगेनो डायग्राम को ड्रॉ करते हैं तो आपको क्या देखने को मिलता है? मैं यहाँ पर आपको ड्रॉ करके दिखा लेती हूँ। देखो, मैं आपको जस्ट ड्रॉ करके दिखा देती हूँ। ये देखो, पहला जो ये कोरिलेशन डायग्राम है, ये जो टनाबे सुगेनो डायग्राम है, वो डी वन और डी सिक्स के रिस्पेक्ट में करें, क्योंकि इन दोनों के लिए डायग्राम सेम रहता है, इन दोनों के लिए सेम रहता है, ठीक है? तो ये जो कोरिलेशन डायग्राम, ये जो टनाबे सुगेनो डायग्राम है, वो डी वन और डी सिक्स के लिए, ठीक है? तो अगर डी वन और डी सिक्स के लिए अगर टनाबे सुगेनो डायग्राम बनाना तो सबसे पहली चीज़ क्या है? इनके लिए ग्राउंड स्टेट टर्म निकालो। तो इनके लिए और इनके लिए, दोनों के लिए D1, D6, D4, D9 इन सब के लिए जो ग्राउंड स्टेट टर्म होती है वो होती है आपकी D और मल्टीप्लिसिटी हम कोई फिक्स नहीं लिख रहे मल्टीप्लिसिटी की वैल्यू नहीं लिख रहे मल्टीप्लिसिटी की प्लेस पर हम एन लिख देंगे, ठीक है? तो इन चारों कॉन्फ़िगरेशन के लिए जो ग्राउंड स्टेट टर्म होती है वो डी ही होती है। तो हमने लिखा ground state term D as a reference point यहाँ पर हमने उसके ऊपर मल्टीप्लिसिटी की वैल्यू लिख दी एन ओके अब आपको पता है डी कैसे स्प्लिट करता है टी टू जी और ई में। तो होता ये है D1 और D6 के केस में T2G तो as a ground state behave करता है। देखो मैंने स्प्लिट करा दिया, ये हमारा as a ground state behave करता है। कौन? T2G किसके केस में? D1 और D6 के केस में T2G हमारा ग्राउंड स्टेट की तरह बिहेव करता है। EG हमारा एक्साइटेड स्टेट की तरह बिहेव कर रहा है। मल्टीप्लिसिटी n तो हमने इनके ऊपर मल्टीप्लिसिटी क्या लगा दी? N ये किसके केस में? D1 और D6 के केस में। लेकिन अगर हम D4 और D9 के केस में लेंगे तो यहाँ पर थोड़ा चेंज आ जाता है, वो ये कि इन दोनों का ग्राउंड स्टेट टर्म बिल्कुल सेम है। इसके लिए भी ग्राउंड स्टेट टर्म ND ही होगा, बट D आपका कैसे स्प्लिट करता है? T2G और EG में। लेकिन D4 और D9 के केस में ये T2G और EG कैसे एग्जिस्ट करेंगे? D4 और D9 के केस में T2G क्या है? यहाँ तो देखो D1 और D6 के केस में T2G ground state था, लेकिन D4 और D9 के केस में T2G क्या हो जाएगा? एक्साइटेड स्टेट हो जाएगा। और EG आपका जो पहले ग्राउंड स्टेट था अब वो क्या हो जाएगा? सॉरी, पहले जो आपका एक्साइटेड स्टेट था अब वो क्या हो जाएगा? ग्राउंड स्टेट। ये किसके केस में? D4 और D9 के केस में। ओके, तो ये तो आपका टनाबे सुगेनो डायग्राम है, ये तो हम डिस्कस कर चुके हैं। बट मेन चीज आपको यहाँ पे क्या देखनी है जिससे आपको डेल्टा ओ की वैल्यू पता चले, वो है यहाँ पर ट्रांजिशन। तो आपको क्या मिलता है, देखो जब भी आप D1, D6, D4, D9 वाले कॉम्प्लेक्स लेते हैं आपको देखने को मिलता है, यहाँ अगर आप इनका कोरिलेशन डायग्राम बनाएँ तो आपको यहाँ पर एक चीज देखने को मिलती है, वो ये कि इन केस में, इन चारों केस में आपको एक सिंगल ट्रांजिशन देखने को मिल रहा है। देख लीजिए एक सिंगल ट्रांजिशन देखने को मिल रहा है टी टू जी से ई जी और ई जी से टी टू जी के लेवल पर। इतनी चीज क्लियर आई। अब एक सिंगल ट्रांजिशन मिल रहा है तो इससे हमें डेल्टा ओ की वैल्यू कैसे पता चलेगी? तो होता ये है कि अगर आप ये कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो यहाँ पर ये जो सिंगल ट्रांजिशन के लिए जो एनर्जी की वैल्यू है ना, वही एनर्जी की वैल्यू आपके डेल्टा ओ के इक्वल रहता है। कितनी आसान बात थी। तो देखो मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ। देखो आपको यहाँ एक सिंगल ट्रांजिशन मिला। अब ये ट्रांजिशन हुआ तो यहाँ पर ट्रांजिशन कराने के लिए कुछ ना कुछ अमाउंट की एनर्जी लगी होगी, जिसे हम क्या बोलेंगे? ट्रांजिशन एनर्जी। तो ये जो ट्रांजिशन यहाँ पे हुआ, इन ट्रांजिशन को कराने के लिए जो एनर्जी लगी, इसे हमने बोला ट्रांजिशन एनर्जी। तो ये जो ट्रांजिशन एनर्जी की वैल्यू है, सपोज मैंने बोला इस ट्रांजिशन एनर्जी की वैल्यू एक्स है, तो ये ही एक्स अमाउंट की एनर्जी किसके इक्वल होगी? डेल्टा ओ के इक्वल होगी। देखो डेल्टा ओ आपकी क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी है, ये भी आपकी एनर्जी है, ये भी आपकी एनर्जी है। तो इन चारों के केस में जो आपकी ट्रांजिशन एनर्जी की वैल्यू होती है, वही वैल्यू आपकी क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी की होती है। यानी कि अगर ट्रांजिशन एनर्जी की वैल्यू आपकी कितनी है, एक्स है, तो डेल्टा ओ यानी कि स्प्लिटिंग एनर्जी भी आपकी कितनी होगी, एक्स, एक्स ही होगी। इतनी चीज क्लियर है। और आपको पता है डेल्टा ओ और डी क्यू कैसे रिलेट करता है, क्योंकि डेल्टा ओ अगर मिल गया तो डी क्यू आराम से मिल सकता है। कैसे? क्योंकि डेल्टा ओ किसके इक्वल होता है, टेन डी क्यू के इक्वल होता है। यानी कि अगर आपकी डेल्टा ओ की वैल्यू एक्स है तो टेन डी क्यू की वैल्यू भी आपकी कितनी होगी, एक्स होगी। तो अगर आपको टेन डी क्यू की वैल्यू मिल गई तो आपको डी क्यू की वैल्यू भी आसानी से मिल जाएगी। कैसे? डी क्यू किसके इक्वल होगी, एक्स अपॉन टेन के इक्वल होगी। कितना आसान था। तो ऐसे हम लोग क्या है, एक सिंगल ट्रांजिशन की जो एनर्जी की वैल्यू आई वही एनर्जी आपकी डेल्टा ओ की होती है और वही एनर्जी आपकी टेन डी क्यू की होती है, और इसी की हेल्प से हम लोग डी क्यू की वैल्यू को प्रिडिक्ट करते हैं। कितना आसान था। यहाँ पे आपको यानी कि D one, D nine, D, D four और डी सिक्स के केस में अगर आपने डेल्टा क्यू की वैल्यू या फिर डेल्टा ओ की वैल्यू निकालनी, सॉरी डी क्यू की वैल्यू और डेल्टा ओ की वैल्यू निकालनी है, तो आपने कोई कैलकुलेशन नहीं करनी होती। आप जस्ट अपनी ट्रांजिशन एनर्जी देखो, एक ही ट्रांजिशन हो रहा है, उस ट्रांजिशन को कराने के लिए कितनी एनर्जी आपको चाहिए, अगर वो आपको पता चल जाएगा तो आपको क्या है, डी क्यू की वैल्यू और डेल्टा ओ की वैल्यू भी मिल जाएगी। कितना आसान था। तो हम एग्जाम्पल की हेल्प से देखते हैं। और एक और चीज आप ये चीज भी माइंड पर रखिएगा, जैसे मैंने बोला कि D1 और D9 के केस में तो B और बीटा निकालने की कोई जरूरत नहीं रहती, उसकी नीड नहीं है, लेकिन D4 और D6 के केस में आप बीटा और, अ, बीटा और B की वैल्यू भी निकालेंगे। ये जस्ट मैं आपको किसकी ट्रिक बता रही हूँ, आपको Dq की वैल्यू और डेल्टा क्यू की, डेल्टा ओ की वैल्यू का निकालने की ट्रिक बता रही हूँ, क्योंकि इन चारों केस में एक सिंगल ट्रांजिशन हो रहा है। इनके अलावा अगर आप दूसरे कॉन्फ़िगरेशन लेंगे वहां आपको तीन ट्रांजिशन चार ट्रांजिशन देखने को मिलते हैं, एक सिंगल ट्रांजिशन नहीं देखने को मिलता, जिस वजह से ये ट्रिक वहां आपको अप्लाई नहीं की जाती है। ओके, लेकिन इन कॉन्फ़िगरेशन में एक सिंगल ट्रांजिशन है, जिसकी वजह से इस ट्रिक की हेल्प से हम लोग क्या है डेल्टा ओ और डी क्यू की वैल्यू निकाल सकते हैं। बट डी सिक्स और डी फोर के केस में इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन होता है, यानी कि इनके लिए आप बी की वैल्यू भी निकालेंगे और बीटा की वैल्यू भी निकालेंगे। इतनी चीज क्लियर आई। अब देखो हम एग्जाम्पल की हेल्प से लेते हैं। पहले हम बात करने वाले हैं डी वन कॉन्फ़िगरेशन की। ओके, तो सपोज हमारे पास एक transition metal complex है जिसमें जो मेटल आया ना वो डी वन कॉन्फ़िगरेशन से बिलोंग कर रहा है, तो होगा क्या, तो देखो यहाँ पे जो मैंने थ्योरी लिखी है आप ये पढ़ सकते हैं, जितनी बात मैं आपको बता रही हूँ वही मैंने यहाँ थ्योरी फॉर्म में लिखी हुई है। आपको मैं पर्टिकुलरली यहाँ नीचे लेके चलती हूँ। देखो ये है हमारा डी वन कॉन्फ़िगरेशन, ये है हमारा डी वन कॉन्फ़िगरेशन के लिए टनाबे सुगेनो डायग्राम। जैसे मैंने बोला डी वन के लिए जो ग्राउंड स्टेट टर्म होती है वो होती है डी, मल्टीप्लिसिटी एन के प्लेस पर अब इसने यहाँ पर पर्टिकुलरली मल्टीप्लिसिटी लिखी है टू, तो डी टू आपकी ग्राउंड स्टेट टर्म है एज अ रेफरेंस पॉइंट। अब ये स्प्लिट करेगी टी टू जी और ई जी लेवल पे। तो हमने बोला डी वन और डी सिक्स केस में टी टू जी हमारा ग्राउंड स्टेट, ई जी हमारा excited state. T two G हमने ग्राउंड स्टेट लिया है, E G as excited state. Multiplicity same है टू टू, तो सेम मल्टीप्लिसिटी, मल्टीप्लिसिटी यानी कि डेल्टा एस जीरो, और यहाँ जो ट्रांजिशन है वो आपका अलाउड ट्रांजिशन है। ओके, और ये स्पेक्ट्रा किसके रिस्पेक्ट में ड्रॉ होता है ये तो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। ई बी यानी कि energy term divided by, uh, Brackett parameter, किसके अगेंस्ट, डेल्टा ओ यानी कि crystal field splitting energy divided by Racah parameter. Okay, तो देखो ये हुआ आपका डायग्राम, ठीक है। अब आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे एक सिंगल ट्रांजिशन देखने को मिल रहा है टी टू जी से ई जी, जैसे मैंने अभी आपको बताया। तो ये जो आपका डायग्राम है ये किसके रिस्पेक्ट में बनाया गया है, यहाँ पर आपको क्या एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, कंसीडर किया हुआ है हमने एग्जाम्पल टाइटेनियम का, यानी कि T I S two O six three positive, water as a ligand जो कि एक टाइप के वीक लिगेंड है, और यहाँ पर जो कॉम्प्लेक्स है वो ऑक्टाहेड्रल है, क्योंकि हमें पता है जो टनाबे सुगेनो डायग्राम बनता है वो ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स के लिए ही बनता है। ओके, अब यहाँ पर जो टाइटेनियम है यानी कि टी आई है, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस थ्री, तो अगर टी आई प्लस थ्री के लिए आप कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे तो ये डी वन कॉन्फ़िगरेशन से ही बिलोंग करेगा। तो इस कॉम्प्लेक्स के लिए जो टनाबे सुगेनो डायग्राम होगा वो कुछ इस टाइप का होगा, यहाँ पर जो हमने ड्रॉ किया। ओके, तो हमको क्या मिला, यहाँ पे जो आपका मेटल आयन है वो डी वन कॉन्फ़िगरेशन से बिलोंग कर रहा है, इसके लिए जो टनाबे सुगेनो डायग्राम है वो कुछ इस टाइप का है, और एक सिंगल ट्रांजिशन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ओके, तो यहाँ पे वही चीज बोला गया है, ये बोल रहा है अगर आप यहाँ पर को बी को कैलकुलेट करना चाहें, रैके पैरामीटर को कैलकुलेट करना चाहें तो क्या कैलकुलेट होगा, नहीं। तो यहाँ पर लिखा है no need to calculate a Racah parameter, और अगर रैके पैरामीटर ही कैलकुलेट नहीं हो रहा तो बीटा तो कैलकुलेट होगा ही नहीं। तो यहाँ पर लिखा है no need to calculate a Nephelauxetic ratio. Okay, अब हमने क्या सिर्फ कैलकुलेट करना है, डेल्टा ओ, और अगर डेल्टा ओ हमारा कैलकुलेट हो गया तो डेल्टा ओ किसके इक्वल होता है, टेन डी क्यू के इक्वल होता है। तो हमने क्या बोला, डी वन कॉन्फ़िगरेशन हो, डी फोर कॉन्फ़िगरेशन हो, डी नाइन कॉन्फ़िगरेशन हो या फिर डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन हो, इन सारे कॉन्फ़िगरेशन में एक सिंगल ट्रांजिशन होता है। उस सिंगल ट्रांजिशन के लिए जो आपको एनर्जी की वैल्यू मिलती है वही एनर्जी किसके इक्वल होती है, डेल्टा ओ के इक्वल होती है। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, इस कॉन्फ़िगरेशन मतलब इस टाइप के कॉम्प्लेक्स के लिए हम लोग ट्रांजिशन की एनर्जी देखेंगे। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये जो आपका कॉम्प्लेक्स है जब ये ट्रांजिशन कराता है तो एक ब्रॉड पीक आपको देखने को मिलती है, और उस ब्रॉड पीक के लिए जो एनर्जी की वैल्यू होती है वहां पर अगर आप एनर्जी की वैल्यू निकालेंगे तो वो होती है ट्वेंटी थाउजेंड थ्री हंड्रेड, यानी कि twenty three hundred per centimetre, twenty thousand three hundred per centimetre. तो हमको ये चीज पता चल गई कि यहाँ पे जो ट्रांजिशन हुआ है, इस ट्रांजिशन को कराने के लिए, एक मिनट रुकिएगा, इस ट्रांजिशन को कराने के लिए जो एनर्जी चाहिए थी वो हमारी थी twenty thousand three hundred per centimetre transition की एनर्जी। ओके, तो इस ट्रांजिशन की एनर्जी अगर twenty thousand three hundred per centimetre है तो यही एनर्जी आपकी किसकी होगी, डेल्टा ओ। तो डेल्टा ओ भी आपका कितना हो जाएगा, twenty thousand three hundred per centimetre. Okay, और अगर डेल्टा ओ की वैल्यू इतनी है तो हमारी टेन डी क्यू की वैल्यू भी आपकी किसके इक्वल होगी? Twenty thousand three hundred per centimetre. तो अगर टेन डी क्यू की वैल्यू ट्वेंटी थाउज़ेंड थ्री हंड्रेड है तो डी क्यू की वैल्यू कितनी होगी? Twenty thousand three hundred divided by ten. तो कितनी वैल्यू आई? टू थाउज़ेंड थर्टी, यानी कि D Q is equal to कितना हुआ? टू थाउज़ेंड थर्टी वैल्यू आपको मिल गई। बस इतनी ही वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी थी। तो देखो यहाँ पर इसने साफ साफ लिखा है कि आपका ट्रांजिशन टी टू जी से ई जी में हुआ और यहाँ पर आपको क्या है, डेल्टा ओ की वैल्यू आपको कितनी मिलेगी? ट्वेंटी थाउज़ेंड थ्री हंड्रेड और टेन डी क्यू की वैल्यू आपको कितनी मिलेगी? Twenty thousand three hundred per centimetre. सारी वैल्यूज आपकी सेम रहेंगी, बट ये टेन डी क्यू की बात कर रहा है। अगर टेन डी डी क्यू की इतनी वैल्यू है तो डी क्यू की आप क्या करेंगे? ऑब्वियसली बात है twenty thousand three hundred divided by ten, तो ये कटेगा तो आपको डी क्यू की वैल्यू कितनी मिलेगी? टू थाउज़ेंड थर्टी पर सेंटीमीटर की आपको क्या है, डी क्यू की वैल्यू यहाँ पर को आपको मिल जाएगी। इतनी चीज क्लियर आई? तो बस आपने इतना ही काम करना है। एग्जाम्पल के लिए आप ये कॉम्प्लेक्स की यहाँ पर आप बात करते हैं क्योंकि, क्योंकि यहाँ पर जो आपका टाइटेनियम है ये आपका डी वन कॉन्फ़िगरेशन से बिलोंग कर रहा है। कितना आसान था। अब सेम चीज जैसे आपने यहाँ डी वन के केस में किया है, सेम चीज आप डी टू डी सिक्स के केस में भी करेंगे, सेम डी नाइन के केस में भी करेंगे और डी फोर के केस में भी करेंगे। कैसे करेंगे आप जस्ट दूसरा एग्जाम्पल यहाँ पर डिस्कस करते हैं। देखो दूसरा एग्जाम्पल डी नाइन कॉन्फ़िगरेशन की बात की है, थ्योरी आप पढ़ लीजिएगा, मैं आपको जस्ट डायरेक्टली बता रही हूँ। डी नाइन कॉन्फ़िगरेशन के लिए हमने एग्जाम्पल लिया है कॉपर का। Copper water as a ligand, six ligand है, कॉपर की ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस टू। ओके, अब देखो हुआ क्या, अगर कॉपर की ऑक्सीडेशन स्टेट अगर आप प्लस टू में लेते हैं तो कॉपर जो है वो डी नाइन कॉन्फ़िगरेशन से बिलोंग करेगा, और अगर ये डी नाइन कॉन्फ़िगरेशन से बिलोंग कर रहा है तो इसके लिए जो आपको टेनाबे सुगेनो डायग्राम मिलेगा वो कुछ इस टाइप का मिलेगा। यहाँ पर आपका जो टी टू जी है वो एक्साइटेड हो गया, ई जी आपका ग्राउंड लेवल हो गया। ओके, अब आपको क्या देखने को मिला, डी नाइन कॉन्फ़िगरेशन है तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर आपको सिर्फ एक ट्रांजिशन देखने को मिला ईजी से टी टू जी लेवल पे, और इस ट्रांजिशन के लिए जो एनर्जी की वैल्यू होगी वही एनर्जी आपकी, वही वैल्यू आपकी किसकी होगी, डेल्टा ओ की, और वही एनर्जी की वैल्यू आपकी किसके इक्वल होगी, टेन डी क्यू के। तो आपने एग्जाम्पल लिया है कॉपर का, यानी कि copper as a copper as a central metal atom, water as a ligand और ऑक्टाहेड्रल कंपाउंड। ओके, तो हमको पता है हमने क्या बोला था, डी वन और डी नाइन के केस में हमको बी निकालने की कोई नीड नहीं है। तो कैलकुलेशन ऑफ बी में आप लिखेंगे no need to calculate Racke parameter, calculation of beta में लिखेंगे no need to calculate Nephelauxetic ratio, और कैलकुलेशन ऑफ डेल्टा ओ में आप क्या लिखेंगे कि इस कॉम्प्लेक्स में जब भी आपने ट्रांजिशन कराया तो ट्रांजिशन कराने के टाइम पे जो आपको वैल्यू मिली, ट्रांजिशन की जो एनर्जी की जो वैल्यू मिली वो है आपकी ट्वेल्व थाउज़ेंड पर सेंटीमीटर। और अगर ये ट्रांजिशन कराने के लिए जो आपकी ट्रांजिशन की जो वैल्यू है वो अगर ट्वेल्व थाउज़ेंड पर सेंटीमीटर है तो यही वैल्यू आपकी किसके इक्वल होगी, डेल्टा ओ की वैल्यू के इक्वल होगी, यानी कि डेल्टा ओ किसके इक्वल हो गया, ट्वेल्व थाउज़ेंड पर सेंटीमीटर। अगर डेल्टा ओ ट्वेल्व थाउज़ेंड पर सेंटीमीटर के इक्वल है तो ट्वेल्व थाउज़ेंड किसके इक्वल हो गया, टेन डी क्यू के इक्वल हो गया। तो मैं यहाँ पर अगर पॉइंट टू पॉइंट लिखूं तो मैं ऐसा लिख सकती हूँ ना, फर्स्ट क्या लिख सकती हूँ कि मेरा जो ट्रांजिशन हुआ, जो मेरी ट्रांजिशन एनर्जी है, ट्रांजिशन एनर्जी ये किसके इक्वल है? ट्रांजिशन एनर्जी है मेरी 12,000 पर सेंटीमीटर के इक्वल 12,000 पर सेंटीमीटर के इक्वल और अगर ये मेरी 12,000 पर सेंटीमीटर के इक्वल है और सिंगल ट्रांजिशन हुआ है तो यही वैल्यू मेरी डेल्टा ओ की रहेगी। डेल्टा इज इक्वल टू क्या हुआ? 12,000 हो गया। और अगर डेल्टा ओ की वैल्यू 12,000 है तो मेरी Dq की वैल्यू भी किसके इक्वल हो जाएगी? Dq नहीं 10 Dq की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी? 12,000 के इक्वल हो जाएगी। और अगर 10 Dq की वैल्यू 12,000 है तो Dq की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी? 12,000 डिवाइडेड बाय 10 तो वैल्यू कितनी हो गई? 1200 तो मेरी Dq की वैल्यू किसके इक्वल आई? 1200 के इक्वल आई। तो बस यही चीज़ तो आपने यहाँ पर करना है। कितने इजी था? तो समझे? तो ये वैल्यू पर सेंटीमीटर भी लगाइएगा, ठीक है? पर सेंटीमीटर, ठीक है? तो आपको क्या है? टेन Dq की वैल्यू भी यहाँ पर को मिल गई, ठीक है? तो आपने D1, D9, D6, D4 configuration में सेम चीज़ आपको यहाँ पर को करनी है, ठीक है? तो ये तो रही हमारे सिंपल कॉम्प्लेक्स की बात। अब हम लोग थोड़े कॉम्प्लेक्स के कॉम्प्लेक्स केस में बढ़ते हैं जहाँ पर हमने बी और बीटा की वैल्यू को प्रिडिक्ट करना है Dq के साथ साथ, ठीक है? तो, तो अब हम बात कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट कॉन्फ़िगरेशन पे, ओके? तो नेक्स्ट कॉन्फ़िगरेशन हमने किसको बात करनी है, किस पे बात करनी है? D3 and D8 configuration. मतलब सपोज़ अगर हम ऐसा कंसीडर करें, अभी सपोज़ करके बता रही हूँ, आगे मैं आपको प्रॉपर एग्जांपल की हेल्प से दिखाऊँगी और वही एग्जांपल की हेल्प से आपने एग्जाम पे बात करनी है, ओके? तो अभी मैं जैसे आपको सपोज़ कह रही हूँ कि सपोज़ जो हमारा हमने एक ऐसा transition metal complex लिया है जहाँ पर जो हमारा मेटल आयन है वो उसका जो कॉन्फ़िगरेशन है वो D3 configuration है या फिर D8 configuration है। और उस केस में अगर मैं आपसे पूछूँ कि बताइए उस कॉम्प्लेक्स के लिए बी की वैल्यू, बीटा की वैल्यू, डेल्टा ओ की वैल्यू और Dq की वैल्यू क्या होगी, तो आप कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो आंसर हमारा क्या है, हमको बनाना होगा टेनाबे सुगानो डायग्राम, क्योंकि उसी कोरिलेशन डायग्राम की हेल्प से हम ये सारी वैल्यूज को प्रिडिक्ट करते हैं। तो पहला काम हमारा क्या है कि हमने क्या है D3 and D8 configuration के लिए ये टेनाबे सुगानो कोरिलेशन डायग्राम को ड्रॉ करना है। तो होता क्या है, मैंने इन दोनों को साथ साथ इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि D3 and D8 के लिए जो कोरिलेशन डायग्राम होता है वो बिल्कुल सेम होता है, बट डिफरेंस कहाँ आता है, डिफरेंस आता है मल्टीप्लिसिटी पे। अगर आप देखेंगे डी डी थ्री की अगर मैं बात कराऊं तो D3 के केस में क्या होता है, हमारा ग्राउंड स्टेट टर्म होता है फोर एफ, और D8 के केस में भी आपका F वाला ही ग्राउंड स्टेट टर्म होता है, बट फोर एफ के बदले क्या हो जाता है थ्री एफ, यानी कि दोनों के लिए ground state term F F ही है, लेकिन यहाँ पर को मल्टीप्लिसिटी की वैल्यू आपकी क्या है, एक में फोर है एक में थ्री है, ओके। और हमें पता है हम एफ के साथ किसको यूज करते हैं, पी को यूज करते हैं। तो थ्री डी के केस में हमारा पी कैसा हो जाएगा, फोर पी, और डी एट के केस में हमारा पी कैसा हो जाएगा, थ्री पी हो जाएगा। इतनी चीज क्लियर आई। तो हमारा क्या है, बाकी सारी चीजें सेम है, दोनों की कोरिलेशन डायग्राम बिल्कुल सेम है, बट हमने जो ग्राउंड स्टेट टर्म लिखनी है या फिर अदर टर्म लिखनी है उनकी मल्टीप्लिसिटी हमारी क्या होगी, अलग होगी। डी थ्री के केस में मल्टीप्लिसिटी इज फोर, लेकिन डी एट के केस में मल्टीप्लिसिटी कितनी होगी, थ्री, ओके।
अब स्प्लिटिंग कैसे होगी आपको पता है, फोर एफ हमारा कैसे स्प्लिट करता है, A two G, T two G, T one में, और हमारा ए टू जी की सबसे एनर्जी, सबसे कम energy, then A two G की एंड then A one जी की, ओके। और फोर पी हमारा कैसे स्प्लिट करता है, टी वन जी में, फोर पी में मल्टीप्लिसिटी फोर है तो हमारा टी वन जी की मल्टीप्लिसिटी भी फोर हो जाएगी। सेम चीज आपको यहाँ मिलेगी। एफ हमारा ये तीनों में ही स्प्लिट हुआ, A two G, T two G, T one G, और एफ की मल्टीप्लिसिटी थ्री है तो हमने ए टू जी को भी थ्री ए टू जी लिखा, टी टू जी को भी three A two T two G लिखा और टी वन जी को भी थ्री टी वन जी लिखा, ओके। सिमिलरली पी का, पी हमारा स्प्लिट करता है टी वन जी में, देखिए T one G T one G same है, बट डिफरेंस कहाँ है, मल्टीप्लिसिटी में। फोर पी में मल्टीप्लिसिटी फोर है तो टी वन जी हो गया फोर, फोर और थ्री पी में मल्टीप्लिसिटी है थ्री तो टी वन जी हो गया थ्री। इतनी चीज क्लियर आई। अब हमने ये कोरिलेशन डायग्राम तो बना दिया, अब बात आती है कि इसकी हेल्प से, इस कोरिलेशन डायग्राम की हेल्प से बी, बीटा, डेल्टा ओ और डी क्यू की वैल्यू को कैसे कैलकुलेट करेंगे, ओके। अब कैलकुलेट कैसे करेंगे वो मैं आपको आगे लेके चलती हूँ, बट उससे पहले मैं आपको एक और चीज यहाँ पे समझा दूं, वो ये कि एक पॉइंट, जैसे पॉइंट मैंने आपको आगे बताया वैसा ही पॉइंट मैं आपको यहाँ पे बताना चाह रही हूँ कि अगर आपका complex suppose D three and D eight configuration से बिलोंग कर रहा है, देन उस केस में आपको डेल्टा ओ और डी क्यू को निकालने के लिए क्या ट्रिक यूज करनी है। जैसे हमने पहले बोला था, हमारी ट्रिक ये थी कि जो ट्रांजिशन एनर्जी होती है वही हमारे इक्वल होती है स्प्लिटिंग एनर्जी के, और वही एनर्जी हमारे इक्वल होती है टेन डी क्यू के, ओके। बट अगर आप इस कॉम्प्लेक्स की बात करेंगे, ये वाला ट्रिक हम लोग आगे यूज कर रहे थे, ठीक है, इससे पहले जो कॉन्फ़िगरेशन हमने डिस्कस किए, बट अगर आप इस कॉन्फ़िगरेशन की बात करेंगे, इन दोनों कॉन्फ़िगरेशन के लिए टेनाबे सुगानो डायग्राम ड्रॉ करेंगे तो आपको यहाँ देखने को मिलेगा कि यहाँ जो ट्रांजिशन है वो एक सिंगल ट्रांजिशन तो है नहीं, यहाँ आपके पास तीन ट्रांजिशन आपको देखने को मिल रहा है। देखो वन टू थ्री, ये तीन ट्रांजिशन अलाउड है, ये तीनों ट्रांजिशन भी आप देख सकते हैं अलाउड है। क्यों है क्यों नहीं है ये हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं सिलेक्शन रूल पे। अभी जैसे इतना देखो, हमारे पास दोनों के कॉन्फ़िगरेशन में तीन तीन ट्रांजिशन है। अब बात ये आती है कि अगर ये तीन ट्रांजिशन है तो इन तीनों ट्रांजिशन में से कौन से ट्रांजिशन की एनर्जी हमारी डेल्टा ओ के इक्वल होगी और उस, उस एनर्जी की वैल्यू से हम लोग टेन डी क्यू की वैल्यू और डी क्यू की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास एक ट्रांजिशन तो नहीं है, ऊपर जो हमने बात की थी यहाँ पर इन चारों कॉन्फ़िगरेशन में हमारे पास सिर्फ एक ट्रांजिशन होता है। अगर एक ट्रांजिशन है इट मीन्स एक ट्रांजिशन एनर्जी, और अगर एक ट्रांजिशन एनर्जी है इट मीन्स हमारे पास क्या होगी, उसी ट्रांजिशन एनर्जी की हेल्प से हम लोग डेल्टा ओ की वैल्यू निकालेंगे और डेल्टा क्यू की वैल्यू को, डी क्यू की वैल्यू को निकालेंगे। बट अभी जो हम कॉन्फ़िगरेशन डिस्कस कर रहे हैं, इन कॉन्फ़िगरेशन में हमारे पास क्या है, एक मिनट रुकिएगा, इन कॉन्फ़िगरेशन में हमारे पास क्या है, एक मिनट रुकिएगा, इन कॉन्फ़िगरेशन में हमारे पास क्या है, इन कॉन्फ़िगरेशन में हमारे पास तीन तीन ट्रांजिशन है। अब बात यह है कि इन तीन ट्रांजिशन में से कौन से ट्रांजिशन की एनर्जी हमारी डेल्टा ओ के इक्वल होगी और टेन डी क्यू के इक्वल होगी। तो एक पॉइंट आपने यहाँ पर माइंड पर रखना है कि जब भी हम डी थ्री या फिर डी एट कॉन्फ़िगरेशन की बात कर रहे हैं, इस केस में जो हमारा लोवेस्ट ट्रांजिशन होता है, लोवेस्ट ट्रांजिशन एनर्जी होती है, वही एनर्जी हमारी डेल्टा ओ और टेन डी क्यू के इक्वल होती है, ठीक है। तो अगर मैं आपको यहाँ पर लिख के दिखाऊं, देखो ये ट्रांजिशन है, ये पहला ट्रांजिशन है, इसकी एनर्जी अगर मैं ई वन लिखूं, ये दूसरे ट्रांजिशन की एनर्जी ई टू लिखूं और ये तीसरे ट्रांजिशन की एनर्जी ई थ्री लिखूं, तो और मैं पूछूं अगर यहाँ भी तो बिल्कुल सेम होगा ना, ये आपका ई वन, ये होगा ई टू, ये होगा ई थ्री, ओके। तो अगर मैं बोलूं कि इन दोनों केस में बताइए E one, E two and E three में से एनर्जी किसकी ज्यादा है किसकी कम है, तो आप क्या करेंगे, ई वन की एनर्जी सबसे मिनिमम कहेंगे, क्योंकि देखो ई वन ट्रांजिशन ये वाला ट्रांजिशन है और इस ट्रांजिशन को कराने के लिए कम एनर्जी चाहिए, क्योंकि ट्रांजिशन क्या है एक छोटे लेवल पर हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है, ओके। लेकिन ये वाला जो ट्रांजिशन है ये एक बड़े लेवल पर हो रहा है, यानी कि ई थ्री वाला जो ट्रांजिशन है उसको कराने में हमें ज्यादा एनर्जी चाहिए, तो ई वन की एनर्जी सबसे कम, ई टू की एनर्जी देन, और सबसे ज्यादा एनर्जी किसकी है, ई थ्री। तो हमने क्या बोला, ये पॉइंट आपने माइंड पर रखना है, अगर पर्टिकुलरली हमारा जो transition metal complex है वो D three and D eight configuration से बिलोंग कर रहा है, उस केस में हमारा जो डेल्टा ओ की वैल्यू या फिर टेन डी क्यू की जो वैल्यू है वो किसके इक्वल रहेगी, लोवेस्ट एनर्जी वाले ट्रांजिशन के इक्वल रहेगी। यानी कि लोवेस्ट एनर्जी वाला ट्रांजिशन क्या है, ई वन, यानी कि ई वन की जो एनर्जी होगी वो ट्रांजिशन एनर्जी हमने यहाँ लेनी है। तो ट्रांजिशन एनर्जी किसके लेंगे, ई वन ट्रांजिशन जो हुआ है उसकी ट्रांजिशन एनर्जी हम लेंगे और वही ट्रांजिशन एनर्जी हमारी डेल्टा ओ और टेन डी क्यू के इक्वल होगी। अब समझ में आया? तो अगर आपको ये कॉन्फ़िगरेशन दिया जाता है तो आपने ये ट्रिक यहाँ पर को यूज करनी है, क्योंकि तीन ट्रांजिशन है, तीनों में से कौन सा लेंगे, जो आपका लोवेस्ट एनर्जी ट्रांजिशन हो। इतनी चीज क्लियर है। एनर्जी ऑफ लोवेस्ट ट्रांजिशन होगा हमारा ई वन और ई वन इक्वल होगा डेल्टा ओ और इक्वल होगा टेन डी क्यू के इक्वल होगा। इतनी चीज क्लियर है। तो ये तो मैंने जैसे आपको यहाँ पर ट्रिक एक्सप्लेन कर दी। अब हम प्रॉपरली बात कर लेते हैं कि हम लोग बी मतलब रैके पैरामीटर, Nephelauxetic रेशियो और प्रॉपर एग्जांपल की हेल्प से हम डेल्टा ओ और डी क्यू की वैल्यू को कैसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़िए। तो देखो अब पहले हम लोग क्या है डी एट कॉन्फ़िगरेशन की बात करें, इसके बाद हम लोग डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन का एग्जाम्पल से यूज करेंगे, मतलब एग्जाम्पल की हेल्प से एक्सप्लेन करेंगे, ओके। तो फर्स्टली हम बात करें डी एट कॉन्फ़िगरेशन। एग्जाम्पल के लिए मैंने लिया है निकिल का कॉम्प्लेक्स है, यानी कि nickel as a central metal atom, water as a ligand, six water as a ligand है और यहाँ पर निकिल की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो जाएगी, प्लस टू, ओके। तो अगर हमारे पास निकिल है as a central metal atom और प्लस टू स्टेट में है तो आप चेक कर लीजिएगा कि निकिल की जो कॉन्फ़िगरेशन होगा वो क्या होगा, डी एट कॉन्फ़िगरेशन होगा, निकिल डी एट कॉन्फ़िगरेशन से बिलोंग करेगा। अगर ये डी एट कॉन्फ़िगरेशन से बिलोंग कर रहा है तो इसके लिए कोरिलेशन डायग्राम कुछ इस टाइप का होगा, और अगर कोरिलेशन डायग्राम कुछ इस टाइप का होगा तो आप ये समझ गए कि डेल्टा ओ की वैल्यू कैसे निकालनी है, डी क्यू की वैल्यू कैसे निकालनी है। अब हम बात करते हैं बी की वैल्यू और बीटा की वैल्यू कैसे निकालना है एग्जांपल की हेल्प से, ठीक है? Dq की वैल्यू भी एग्जांपल के साथ निकालते हुए चलेंगे, ठीक है? तो सबसे पहले हमने क्या कैलकुलेट करना है, हम बोल रहे हैं हमको रैके पैरामीटर यानी कि बी की वैल्यू को कैलकुलेट करना है, तो कैलकुलेशन कैसे होगी, ठीक है? तो अभी देखो पहले मैं आपको सबसे पहले यहाँ दो तरीके से कैलकुलेशन दिखाने वाली हूँ, क्योंकि दोनों ही तरीके आपको दिए हुए थे बुक्स में, तो मैं इन दोनों यहाँ पर ऐड किए हुए हैं, आपकी मर्जी आप जो भी यूज करें। तो होता ये है कि पहला जो हम कैलकुलेशन करेंगे वो फॉर्मूले के लिए करेंगे, हमको ये फॉर्मूला डिराइव करना है और इसी फॉर्मूले में आप देख सकते हैं फॉर्मूला क्या है आपका बी, बी यानी कि Racke parameter is equal to nu three, nu three मतलब E one E two and E three, ये किसके इक्वल होता है, nu one nu two nu three, यानी कि जो आपके ट्रांजिशन हुए हैं, ट्रांजिशन में आपको कुछ ना कुछ एनर्जी मिली होगी। आप पर्टिकुलर एग्जांपल ले रहे हैं तो उस पर्टिकुलर एग्जांपल में आपका जो ट्रांजिशन हुआ उसके लिए कुछ ना कुछ एनर्जी दिखी होगी। तो आपको क्या है, जो एनर्जी की वैल्यू है आपने बस यहाँ पर पुट करना है कि B is equal to nu three यानी कि E one E three, okay. तो आपने यहाँ पर न्यू थ्री की वैल्यू यानी कि ई थ्री की वैल्यू पुट करना है, उसके साथ प्लस न्यू टू करना है यानी कि ई टू की वैल्यू को प्लस करना है और माइनस करना है किसको, थ्री न्यू वन यानी कि थ्री ई वन को माइनस करना है, डिवाइड कर देना है फिफ्टीन से, जो वैल्यू आपको मिलेगी वो होगी आपकी रैके पैरामीटर की वैल्यू, ओके। तो यहाँ पर पहले इन्होंने फॉर्मूला कैसे बनेगा वो दिखाया हुआ, आप जस्ट यहाँ पर देखो ये क्या बोल रहा है, आप ध्यान से सुनिएगा, ओके। तो ये क्या बोल रहा है देखो, ये बोल रहा है कि अगर आप डी एट कॉन्फ़िगरेशन के लिए टेनाबे सुगेनो डायग्राम देखेंगे बनाएंगे तो आपको मिलेगा कि यहाँ पर तीन टाइप के ट्रांजिशन पॉसिबल है, तीन टाइप के ट्रांजिशन अकर कर रहे हैं, ओके। कौन कौन से ट्रांजिशन, पहला है आपका ए टू जी से T two G, A to G से T one G, A to G से टी वन जी, बट ये टी वन जी किसका है, पी का है, ओके। और अगर आप इनको एनर्जी के बेसिस पर देखेंगे तो आपको पता है पहला ट्रांजिशन की एनर्जी को आप क्या बोलते हैं, ई वन ट्रांजिशन या फिर न्यू वन ट्रांजिशन। दूसरे ट्रांजिशन को आप बोलते हैं ई टू ट्रांजिशन या फिर न्यू टू ट्रांजिशन। तीसरे ट्रांजिशन को आप बोलते हैं ई थ्री ट्रांजिशन या फिर न्यू थ्री ट्रांजिशन। और अगर आप इनके लिए एनर्जी की वैल्यू निकालेंगे, पर्टिकुलर कॉम्प्लेक्स आपका ये है, इस कॉम्प्लेक्स के लिए तीनों ट्रांजिशन की एनर्जी निकालेंगे तो आपको क्या मिलेगा, पहला जो ट्रांजिशन हुआ है वो eight thousand five hundred per centimetre पे हुआ है, दूसरा ट्रांजिशन fourteen hundred five thousand five hundred per centimetre पर हुआ है और तीसरा ट्रांजिशन आपका twenty five thousand three hundred per centimetre में हुआ है। और आप आपको यहाँ पे क्या है साफ साफ देखने को मिल रहा है कि इन तीनों ट्रांजिशन में आपको क्या मिल रहा है, इन तीनों ट्रांजिशन में जैसे जैसे आप क्या है मतलब ट्रांजिशन आपके बढ़ रहे हैं E one E two E three, आपको क्या देखने को मिल रहा है कि ट्रांजिशन की वैल्यू बढ़ रही है। ई वन की ट्रांजिशन की वैल्यू सबसे कम, ई टू की उससे थोड़ी ज्यादा एंड ई थ्री की सबसे ज्यादा, ओके। तो आपने तीनों ट्रांजिशन की वैल्यू यहाँ पर को लिख ली, ठीक है। अब क्या है, और देखो ये फॉर्मूला हमने जो यहाँ पर हमें फॉर्मूला मिला इसमें हमने एनर्जी की वैल्यू तो रखनी है, न्यू थ्री मतलब ई थ्री की बात कर रहा है, ठीक है। तो आपको ई थ्री की वैल्यू पता है, ई टू की वैल्यू पता है, ई वन की वैल्यू पता है, बस आपने यहाँ पर ये वैल्यू जो आपको ये वैल्यूज मिली हुई है इन वैल्यूज को आप यहाँ पर को पुट करेंगे, डिवाइड करेंगे फिफ्टीन से, तो आपको बी की वैल्यू मिलेगी जो होती है आपके रैके पैरामीटर की वैल्यू, ओके। तो बट यहाँ पर जो बात कर रहा है वो बात कर रहा है कि ये फॉर्मूला कैसे डिराइव हुआ है वो भी बताया हुआ है, ठीक है। तो डेरिवेशन का फॉर्मूले का डेरिवेशन क्या है, कैसे ये डिराइव हुआ है, तो देखो ये क्या बोल रहा है, बहुत आसान है, आप जस्ट सुनिएगा।
ये बोल रहा है आपके पास ये तीन इक्वेशन है, equation first, equation second, equation third, okay. अब ये तीन इक्वेशन आई कहाँ से है, ये बोल रहा है देखो अभी अभी मैंने आपको बोला कि इस कॉन्फ़िगरेशन में, इन दोनों कॉन्फ़िगरेशन में जो आपका ये लोवेस्ट ट्रांजिशन होता है यानी कि E1 जो ट्रांजिशन है, E1 की वैल्यू किसके इक्वल है बोला, डेल्टा ओ के इक्वल है, और यही वैल्यू आपकी किसके इक्वल है, टेन Dq के इक्वल है। ये चीज अभी मैंने बोला, तो मैं क्या बोल सकती हूँ, E1 बोलूं या फिर न्यू वन बोलूं, बात सेम है। तो मैं ये बोल सकती हूँ nu one is equal to क्या है, टेन Dq। तो देखो मैंने यहाँ पर वही चीज लिखा है कि हमको ये चीज पता है कि nu one is equal to क्या है, टेन Dq, साफ साफ बात है। अब देखो हुआ ये कि यहाँ पर को क्या है, मैंने आपको डायरेक्टली टेनाबे सुगानो डायग्राम दिखाया हुआ है। यहाँ पर अगर मैं इनकी स्प्लिटिंग वगैरह दिखाती, स्ट्रॉन्ग लिगेंड वीक लिगेंड में कैसे स्प्लिटिंग हो रही है, तब आपको पता चलता कि ये जो मैं वैल्यू कह रही हूँ ये वैल्यू क्या है, ये जो डिफरेंस है ना, ये डिफरेंस है आपका डेल्टा ओ जो कि किसके इक्वल है, टेन Dq के इक्वल है। तो आपको पता है ये ट्रांजिशन को आप न्यू वन कह रहे हैं या फिर ई वन कह रहे हैं, तो ई वन की वैल्यू या फिर न्यू वन की वैल्यू किसके इक्वल हुई, डेल्टा ओ के इक्वल हुई या फिर टेन Dq के इक्वल हुई। तो वही चीज यहाँ पर इन्होंने फर्स्ट इक्वेशन में बोल रखा है कि nu one is equal to this, okay. Similarly अगर न्यू टू की इक्वेशन निकालेंगे, न्यू टू की वैल्यू निकालेंगे तो हमें पता है न्यू टू की वैल्यू क्या होगी, टेन Dq से थोड़ी ज्यादा होगी, क्योंकि टेन Dq की मतलब इतना। तो अगर ये वाली वैल्यू हमने निकालना है, ये न्यू टू है, इसकी वैल्यू निकालेंगे तो ये तो टेन Dq है, तो ये वैल्यू थोड़ा टेन Dq से ज्यादा होनी चाहिए, तो कितनी है, देखो ये कैलकुलेट करके बताइए कि न्यू टू की वैल्यू कितनी है, एटीन Dq, पहले थी टेन, अब होगी आपकी एटीन, क्योंकि ट्रांजिशन थोड़ा बढ़ गया, लेकिन माइनस एक्स है, ओके। अब सिमिलरली न्यू थ्री की वैल्यू क्या है, न्यू थ्री की वैल्यू है fifteen B plus twelve D Q plus X. तो ये तीन इक्वेशन हमको मिलती है जब हम लोग यहाँ पर कोई स्प्लिटिंग कराते हैं, ठीक है। अब मैंने एनर्जी वगैरह लिखी नहीं है तो मे बी आप यहाँ पर कंफ्यूज हो रहे होगे, बट इतनी चीज समझ लीजिए, अभी मैंने वो चीज नहीं यहाँ पर दिखाई हुई है, तो इतनी चीज समझ लीजिए कि ये जैसे ये इक्वेशन आई, सिमिलरली ये वाली इक्वेशंस भी आई एनर्जी के बेसिस पे, इतनी चीज क्लियर आई। अब ये तीन इक्वेशन की हेल्प से हमको ये फॉर्मूला डिराइव होता है। कैसे, देखो फर्स्टली ये बोल रहा है put the value of x from the equation second in a third, okay. तो ये बोल रहा है जो आपकी सेकंड इक्वेशन है इसमें जो आपको ये x मिल रखा है ना, इस x को सॉल्व करके x की वैल्यू को आप इक्वेशन थर्ड में पुट कर दो। कैसे सॉल्व करेंगे, देखो x को निकालना है तो मैं x को क्या है दूसरी साइड कर लेती हूँ, क्योंकि यहाँ मेरा x क्या है पॉजिटिव है, तो मैंने x को दूसरी साइड कर लिया। तो मैंने क्या किया, देखो मेरी ये वैल्यू आपकी एज इट इज है, ये जो है आपका 18 है, 18 dx, मैंने 18 Dq को एज इट इज रखा, और माइनस ये जो आपका न्यू टू था जो पहले पॉजिटिव था इसको मैंने अंदर इंट्रोड्यूस करा है, तो ये न्यू टू पहले पॉजिटिव था, अब क्या हो जाएगा नेगेटिव, और x को मैंने बाहर निकाल दिया तो ये हो गया x, okay. तो मेरी x की वैल्यू क्या आई, x is equal to eighteen D Q minus nu two. तो देखो मैंने क्या किया, यहाँ पर ये जो इक्वेशन थर्ड है इसमें x की प्लेस पे क्या रख दिया, eighteen D Q minus nu two, okay. तो हुआ क्या, देखो इक्वेशन कैसे बनी, इक्वेशन थर्ड बनी nu three is equal to fifteen B plus twelve D Q, twelve D Q के साथ हमारा आया eighteen D Q minus nu two, okay. और इसे आप सॉल्व आउट करेंगे तो आपको क्या पता चलेगा कि इन दोनों को, दोनों Dq Dq है, तो आपने Dq को ऐड कर दिया तो कितना हुआ eighteen plus twelve is equal to thirty. तो आपने लिखा nu three is equal to fifteen B plus thirty D Q minus nu two, ठीक है। तो ये इक्वेशन आपके कुछ ऐसी डिराइव हुई, ओके।
अब ये क्या बोल रहा है? अब ये बोल रहा है multiply the equation first by three and putting the value dq in equation third okay तो अब आपने पहले इक्वेशन और थर्ड को मल्टीप्लाई करना है और जो वैल्यू आएगी Dq को Dq की उसे इक्वेशन थर्ड में पुट करना है, ठीक है? तो अगर आप पुट करेंगे तो आपको जो इक्वेशन मिलेगी फाइनली वो ऐसी मिलेगी कि nu three is equal to fifteen B plus three nu one minus nu two और ये इक्वेशन जनरली आप बहुत बार आपने देखी भी होगी, ये इक्वेशन आप यूज़ करते हैं वो ये कि fifteen B is equal to nu three plus nu two minus three nu one okay तो यहाँ पर आपको फिफ्टीन बी की वैल्यू मिल रही है, यानी कि बी की वैल्यू तो मिल रही है बट बी की वैल्यू आपकी फिफ्टीन टाइम्स है। आपको फिफ्टीन टाइम्स नहीं निकालना, आपने पर्टिकुलर बी की वैल्यू निकालनी है तो आप इस फिफ्टीन को नीचे डिवीज़न में भेज सकते हैं। तो आपका ये इक्वेशन आपको यहाँ पर को मिल गई और इसी इक्वेशन की हेल्प से आप बी की वैल्यू यानी कि रैके पैरामीटर की वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं, ठीक है? तो आपने क्या किया? यहाँ पर nu two nu three nu one की वैल्यू आपको गिवन है, ये देखो, ये one two three nu one nu two nu three की वैल्यू आपको गिवन है। आप जस्ट ये वैल्यू को यहाँ पर पुट कीजिए और पुट करने के बाद जो बी की वैल्यू आएगी वो वैल्यू होगी आपकी रैके पैरामीटर की, ओके? तो ये पहला मेथड तो आपको मैंने यहाँ पर को बता दिया, ओके? अब होता क्या है ना, ये जो पहला मेथड हम यहाँ पर को डिस्कस कर रहे हैं, ये मेथड क्या होता है, हमको वैल्यू तो देता है बट ये रैके पैरामीटर की वैल्यू तो देता है बट ये वैल्यू उतनी एक्यूरेट नहीं होती है, ठीक है? अगर मैं यहाँ पर को वैल्यू, जो वैल्यू हमारी ऊपर E one E two E three या फिर nu one nu two nu three की आई है, अगर मैं उनको पुट करके यहाँ पर बी की वैल्यू बताऊँ तो ये कुछ अप्रॉक्स 953 पर सेंटीमीटर की रहती है, ठीक है? अगर हम लोग ऊपर की निकल के कॉम्प्लेक्स की रिस्पेक्ट में बात करें तो अगर आप यहाँ पर वैल्यू पुट करके सॉल्व करेंगे तो आपको बी की वैल्यू कुछ इस टाइप की मिलेगी 953 पर सेंटीमीटर, ओके? बट एक्चुअल में जो दूसरा मेथड है उस मेथड का यूज़ हम लोग करके अगर बी की वैल्यू को देखेंगे तो बी की वैल्यू आपको 905 की अप्रॉक्स मिलती है, यानी कि एक्चुअल 905 है और फॉर्मूले की हेल्प से जो हमको वैल्यू मिली है वो हमारी कितनी है, यहाँ पर लिखी है 953। तो देखो थोड़ा सा डिफरेंस आपको मिल रहा है, एक्यूरेट दोनों 9 की रेंज में, बट आपकी 53, 55 और 53 का डिफरेंस आ रहा है। तो ये डिफरेंस को हमको हटाने के लिए हमको क्या करना होता है, फॉर्मूले को हम स्किप भी कर सकते हैं, हम हमने हमारे प्रॉपर मेथड पे भी बात कर सकते हैं। अब प्रॉपर मेथड क्या है आप जस्ट उसको देखिए, ठीक है। अभी देखो ये आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं, ठीक है, ये वाला आप डी थ्री के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं और इसे आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं, तो ये दो सॉरी डी एट के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं ना, तो डी एट के रिस्पेक्ट में अभी जितनी भी बात कर रहे हैं ना, सेम बात आप डी थ्री के रिस्पेक्ट में भी करेंगे, डी टू के रिस्पेक्ट में भी करेंगे, डी सेवन के रिस्पेक्ट में भी करेंगे। मतलब इसके बाद जो हम कॉन्फ़िगरेशन पढ़ेंगे, जितने भी हम कॉन्फ़िगरेशन को अभी हम डिस्कस करेंगे, जिन जिन भी कॉन्फ़िगरेशन के लिए हम बी, बीटा, डी क्यू की वैल्यू निकालेंगे, हम यही स्टेप्स को वहाँ फॉलो कराएँगे। तो कंफ्यूज मत होइए, ये जो आप स्टेप फॉलो कर रहे हैं दूसरे केस में भी यही स्टेप से आपको मैं आगे लेके चलूँगी, ठीक है। तो अब आगे बढ़िए, अब बताती हूँ कैसे निकालेंगे बी की वैल्यू, ठीक है।
अब ये बोल रहा है, अगर बी की वैल्यू निकालना हम पर्टिकुलरली इस कॉम्प्लेक्स के लिए निकाल रहे हैं, ठीक है? निकल के कॉम्प्लेक्स के लिए निकाल रहे हैं तो आपको क्या करना होता है? ये बोल रहा है कि आपको एक्सपेरिमेंटल बैंड एनर्जी के लिए का रेशियो निकालना होता है। एक्सपेरिमेंटल बैंड एनर्जी मतलब देखो आपके पास तीन टाइप के ट्रांजिशन है nu one nu two nu three okay अब ये बोल रहा है आपको न्यू थ्री और न्यू टू के लिए क्या निकालना है? रेशियो निकालना है, ठीक है? तो कैसे निकालेंगे? तो देखो, ये बोल रहा है न्यू थ्री बड़ी वैल्यू जो है उसे आपने ऊपर रखा, छोटी वैल्यू को नीचे रखा, यानी कि न्यू थ्री की वैल्यू आपको पता है ज़्यादा होगी, न्यू थ्री की वैल्यू ज़्यादा है, ये ट्वेंटी फाइव के अप्रॉक्स है, ये एटीन के अप्रॉक्स आई थिंक तो इनकी वैल्यू आपने रखी nu three upon nu two, इसके बदले आप E three upon E two भी बोल सकते हैं, इसके बदले आप E three upon E three divide में बी और ई टू अपॉन बी भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो जैसे आप यहाँ पर एनर्जी की वैल्यू रखेंगे, यहाँ पर एनर्जी, इसकी एनर्जी कितनी थी, एनर्जी की वैल्यू कितनी थी, twenty five thousand twenty five thousand three hundred, नीचे वाली की थी fourteen hundred five hundred, fourteen thousand five hundred, okay. तो जैसे आप यहाँ पर को वैल्यूज पुट करेंगे, तो आप अगर इन वैल्यूज को सॉल्व करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो आपको इन दोनों के बीच का डिफरेंस मिलेगा, रेशियो मिलेगा, वो क्या है 1.74, ये आपको वैल्यू यहाँ पर को मिलेगी, आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वैल्यू आपको यहाँ पर को मिलेगी, ओके। अब इस वैल्यू का करना क्या है, इस वैल्यू की हेल्प से आप कैसे बी की वैल्यू निकालेंगे, तो ये बोल रहा है कि जैसे आपका ये टेनाबे सुगेनो डायग्राम कुछ इस टाइप का होता है ना, मैं इनको ऐसे दिखाती हूँ, ये कुछ इस टाइप का होता है, मैंने यहाँ पर कोई एक्सेस दिखा दी, ये मेरी वाई एक्सेस, ये मेरी जेड एक्सेस, एक्स एक्सेस, ओके। और आपको पता है इस एक्सेस पर आप क्या लेते हैं, energy term divided by B, और यहाँ पर आप क्या लेते हैं, delta O divided by B, okay. अब ये बोल रहा है आपने क्या करना है ना, आपने एक काम करना है, ये बोल रहा है आपने लेना है E three divided by B और E two divided by B, okay. E three divided by B मतलब यहाँ पर को कुछ सपोज हम बोल रहे हैं इस पॉइंट पे मेरा E three divided by B है, क्योंकि इस कोऑर्डिनेट पर हम क्या लेते हैं ई डिवाइडेड बाय बी, और ई मेरा पर्टिकुलरली कौन है ई थ्री, तो E three divided by B मैंने लिया, और इसी के साथ मैंने क्या लेना है E two divided by B, E two यहाँ पर मैंने लिया E two divided by B, और इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होना चाहिए मैं इसे स्केल से मेजर करते हुए बनाऊंगी कि ये जो मेरा डिफरेंस होना चाहिए वो मेरा कितना होना चाहिए, वन पॉइंट सेवन फोर का डिफरेंस मेरे पास होना चाहिए, ठीक है। तो मैंने इन दोनों को यानी कि E three divided by B और E two divided by B को मैंने इस एक्स अपने वाई एक्सिस पे प्लॉट किया, पॉइंट किया, और डिफरेंस कितना रखा इन दोनों के बीच में 1.74, जो हमारा यहाँ पर निकलाइन का रेशियो, ओके। अब मैंने क्या किया, मैंने हमारा जो वाई एक्स कोऑर्डिनेट था, इस एक्स कोऑर्डिनेट में हमारा डेल्टा ओ अपॉन बी होता है, तो डेल्टा ओ अपॉन बी की वैल्यू मैंने क्या ली टेन Dq, यानी कि यहाँ पर मैंने एक पॉइंट लिया टेन Dq पे, और इनको क्या किया आपस में मिला दिया, जैसे ये मैंने आगे को किया और ये इससे कुछ ऐसे मिलेगा, इसको आगे को एक्सटेंड किया और ये इस पॉइंट से इसके साथ मिलेगा, ओके। अब हमको क्या मिला, हमको यहाँ पर देखने को मिला कि ये जो मेरा ट्रांजिशन जा रहा है ये मेरा सेकंड ट्रांजिशन है, ये मेरा ट्रांजिशन क्या है थर्ड ट्रांजिशन है। इस पॉइंट से जो ट्रांजिशन हुआ वो थर्ड ट्रांजिशन, इस पॉइंट से जो ट्रांजिशन हुआ वो सेकंड ट्रांजिशन, और यहाँ पर जो मेरी इस ट्रांजिशन की हेल्प से और इस Dq के रिस्पेक्ट में जो ये वैल्यू आई, इसकी हेल्प से हम लोग E2 divided by B और E3 divided by B की वैल्यू निकालेंगे। और निकालते हुए जो वैल्यू हमें इस कॉम्प्लेक्स के लिए मिली है वो क्या मिली है, देखो E3 divided by B की जो यहाँ पर ये जो है इसकी वैल्यू हमें किसके इक्वल मिली, 28 के इक्वल मिली, और इसकी वैल्यू हमें किसके इक्वल मिली, 16 के इक्वल मिली। तो हमने लिखा है E3 divided by B किसके इक्वल है, 28 के, और E2 divided by किसके इक्वल है, 16 के। अब आप देख सकते हैं अगर ये वैल्यू मुझे पता चल गई कि E3 divided by B मेरा 28 के इक्वल है, E2 divided by B मेरा 16 के इक्वल है, तो आसानी से मैं यहाँ से B की वैल्यू निकाल सकती हूँ, क्योंकि मुझे इन दोनों का रेशियो भी पता है 28 और E की वैल्यू भी पता है कि E की वैल्यू मेरी कुछ 25,500 के इक्वल आ रही थी। तो मैं क्या कर सकती हूँ, यहाँ पर E की E3 की वैल्यू रख सकती हूँ और यहाँ पर E2 की वैल्यू रख सकती हूँ, और जैसे ही मैं उन वैल्यू को 28 से डिवाइड करूंगी तो मुझे B की वैल्यू मिल जाएगी। तो वही चीज यहाँ पर की है। तो पहले क्या है, ये आपका सेकेंड ट्रांजिशन के लिए इन्होंने किया हुआ है कि आपकी E की वैल्यू क्या थी, 14,500 divided by B is equal to 16। इनका वैल्यू, इनका रेशियो किसके इक्वल था, 16 के। तो आपने क्या किया, 16 को यहाँ डाला, B को यहाँ डाला, तो जैसे आपने डिवीजन किया तो आपको क्या वैल्यू मिली B की, 906 पर सेंटीमीटर। ओके, सिमिलरली थर्ड ट्रांजिशन के लिए आपने क्या किया, आपने E3 की वैल्यू ऊपर रखी डिवाइडेड बाय B, और ये किसके इक्वल है, 28, तो यहाँ से आपको B की वैल्यू किसके इक्वल मिली, 904 पर सेंटीमीटर। ओके, अब ये तो आपके पर्टिकुलर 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 मतलब ये इंडिविजुअल रैके पैरामीटर की वैल्यू आई। अगर आपको एवरेज निकालना है तो आप क्या करेंगे, एवरेज निकालना है तो इन दोनों को ऐड करेंगे डिवाइडेड बाय 2, तो ऐड करके डिवाइडेड बाय 2 करेंगे तो आई आपकी 905। तो देखो आपने यहाँ तो आपने जो ये फॉर्मूले लगाए, मतलब जो आपने प्रॉपर एक्सपेरिमेंटली अगर आपने इसे कैलकुलेट किया तो आपको क्या मिला, 905 मिली रैके पैरामीटर की वैल्यू इस निकिल के कॉम्प्लेक्स के लिए। ओके, लेकिन जो फॉर्मूले के थ्रू निकाली वो आई आपकी 953। ओके, तो दोनों दोनों में क्या है, थोड़ा डिफरेंस आ रहा है, ये वैल्यू आपकी उतनी एक्यूरेट नहीं है, तो आप फॉर्मूले की भी बात बता सकते हैं और यहाँ पर को वैल्यूज निकाल के भी दिखा सकते हैं। तो अब आपको समझ में आया रैके पैरामीटर की वैल्यू कैसे निकाली, ऐसे आपने रैके पैरामीटर की वैल्यू निकालनी है। ठीक है, अब बात करते हैं, अब आपकी आसान आसान है, रैके पैरामीटर में थोड़ा डिस्कशन है बट बाकी चीजें आसान है। तो देखो अब हमने बात करनी है कैलकुलेशन ऑफ डेल्टा ओ। तो हमने क्या बोला था, हमारा जो कॉम्प्लेक्स है, आप जो निकिल का जो कॉम्प्लेक्स ले रहे हैं, nickel water as a ligand, water है आपके 6 और यहाँ पर ओवरऑल चार्ज है 2 पॉजिटिव। तो यहाँ पर निकिल का कॉन्फ़िगरेशन डी एट है, तो हमने क्या बोला, डी एट वाले केस में आपने ये ट्रिक यूज करनी है कि अगर आपका डी एट कॉन्फ़िगरेशन है तो लास्ट वाला ट्रांजिशन मतलब कि लोएस्ट एनर्जी वाला जो ट्रांजिशन है उसकी एनर्जी आपकी डेल्टा ओ के इक्वल होगी। तो लोएस्ट एनर्जी वाला ट्रांजिशन है 8500, तो यहाँ पे आप साफ साफ बोल दीजिए कि आपका लोएस्ट ट्रांजिशन कितने किसके इक्वल है, 8500, तो आपकी डेल्टा ओ की एनर्जी भी किसके इक्वल होगी, 8500 पर सेंटीमीटर के इक्वल होगी। ओके, और यही एनर्जी आपकी किसके इक्वल होगी? टेन Dq तो देखो यहाँ पर लिखा है ten D Q is equal to यहाँ पर आप पहले ये भी लिख लीजिएगा कि delta O is equal to कितना हुआ? Eight thousand five hundred per centimetre और आपका टेन Dq किसके इक्वल हो गया? Eight thousand five eight thousand five hundred per centimetre और अगर आपने पर्टिकुलरली Dq की वैल्यू निकालनी है तो टेन को इसके डिवीज़न में भेजेंगे, ज़ीरो से ज़ीरो गया तो वैल्यू आई आपकी एट हंड्रेड फिफ्टी पर सेंटीमीटर। तो Dq आया इस कॉम्प्लेक्स के लिए, निकल के कॉम्प्लेक्स के लिए Dq क्या है आपका? एट हंड्रेड फिफ्टी पर सेंटीमीटर। आसान था। अगली बात करते हैं नेफ्लॉक्सेटिक रेशियो की। तो नेफ्लॉक्सेटिक रेशियो आपको पता है, फॉर्मूला थ्योरी आप पढ़ लीजिएगा। फॉर्मूला आपको पता है nephelauxetic ratio is equal to B complex divided by free ion, यानी कि जब आपका जो निकिल है वो लिगेंड्स के साथ अप्रोच कर रहा है उस केस में आपकी क्या है रैके पैरामीटर की वैल्यू कितनी आई, ओके। तो हमने निकाली थी 905 आई। और दूसरा हमने लेना है कि अगर आपका निकल आइसोलेटेड है, निकल जो N आई टू पॉजिटिव है, अगर ये आइसोलेटेड है उस केस में आपके फ्री आयन की वैल्यू क्या आई, तो वो वैल्यू आपकी कैलकुलेटेड है। तो देखो फॉर्मूले से निकाल रखी है, ये बोल रहा है fifteen B is equal to sixteen hundred two sixteen thousand two hundred और अगर आप पर्टिकुलरली बी की निकालेंगे तो फिफ्टीन को डिवीजन में डालेंगे तो वैल्यू आई आपकी वन थाउजेंड एटी, ओके। तो आपने क्या किया nine zero five divided by one thousand eighty, तो बीटा यानी कि नेफ्लॉक्सेटिक रेशियो की वैल्यू आपकी कितनी आई, zero point eight three eight per centimetre, यहाँ भी पर सेंटीमीटर, तो आपको बीटा की वैल्यू भी मिल गई। कितना आसान था। तो यही चीज आपने करना है, इतनी चीज समझ में आई। तो ये हमने किसकी बात की, डी एट कॉन्फ़िगरेशन की, और सेम ही चीज आपने किसके लिए करनी है, अब डी थ्री के लिए, ठीक है। अब वो कैसे करेंगे, अब डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन पे बात करते हैं, ठीक है। अब डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन में आपने वो ही स्टेप फॉलो कराना है जो हमने आगे डी डी एट कॉन्फ़िगरेशन में कराए थे, ठीक है। तो अब एग्जाम्पल हमने लिया है, क्रोमियम का कॉम्प्लेक्स हमारे पास है, chromium as a central metal atom, water as a ligand. Chromium की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, प्लस थ्री। तो क्रोमियम प्लस थ्री की अगर हम बात कर रहे हैं तो अगर आप क्रोमियम प्लस थ्री का कॉन्फ़िगरेशन निकालेंगे तो ये डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन से बिलोंग करेगी। इसके लिए टेनाबे सुगानो डायग्राम हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हम पर्टिकुलरली बात कर रहे हैं कि बी की वैल्यू क्या आएगी, बीटा क्या आएगी, डेल्टा ओ क्या आएगा और Dq क्या आएगा, ओके। तो फर्स्टली हम बी की वैल्यू निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, तो हमने वही चीज बोलना है कि हमने तीन ट्रांजिशन कराए, ए टू जी से T to G, A to G से टी वन जी और ए टू जी से टी वन जी, ओके। अब ये तीनों ट्रांजिशन के लिए एनर्जी की वैल्यू हमने इस कॉम्प्लेक्स के लिए निकाली हुई है। पहले ट्रांजिशन की एनर्जी है सेवनटीन थाउजेंड, दूसरे की है ट्वेंटी फोर थाउजेंड पर सेंटीमीटर, तीसरे के लिए थर्टी सेवन थाउजेंड पर सेंटीमीटर। और आप देख सकते हैं न्यू वन की एनर्जी सबसे कम, देन न्यू टू की अंदर लास्ट में न्यू थ्री की। और हमें पता है कि इस कॉम्प्लेक्स में जो हमारा डेल्टा ओ की वैल्यू होती है, Dq की वैल्यू होती है, वो किस पे डिपेंड करती है, हमारे लोवेस्ट एनर्जी वाले ट्रांजिशन पे। इतनी चीज क्लियर आई। अब हमने क्या करना है, बी की वैल्यू निकालनी है, तो सबसे पहले हम फॉर्मूला डिराइव करते हैं जो हमने डिराइव करना आगे भी सीखा हुआ है। तो इसको मैं यहाँ पे दोबारा नहीं बता रही, ये हमने पूरा डेरिवेशन वही है जो हमने आगे डिस्कस किया, ठीक है। तो पूरा डेरिवेशन एज इट इज लिखा हुआ है, first equation, second equation, third equation as it is है, वो इक्वेशन का यूज करके आपने ये फॉर्मूला डिराइव किया है। अब होगा क्या, आपको इस फॉर्मूले में सारी वैल्यूज पता है, nu one, nu two, nu three की वैल्यू पता है, आप वैल्यू पुट कीजिए आपको जो बी की वैल्यू मिलेगी वो आपकी बिल्कुल सही मतलब बिल्कुल सही तो नहीं होगी, वो वैल्यू ठीक होगी फॉर्मूले से निकली हुई है बट वो उतनी एक्यूरेट नहीं होगी। एक्यूरेट निकालने के लिए हम क्या करेंगे? हम आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे बात करेंगे कॉम्प्लेक्स आपका क्रोमियम का है। क्रोमियम का कॉम्प्लेक्स है वाटर एज अ लिगेंड और यहाँ पर जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस थ्री है ओके तो हुआ क्या? अब इस कॉम्प्लेक्स के लिए हम प्रॉपर निकालेंगे कैसे बी की वैल्यू एक्यूरेट वैल्यू तो हम क्या बताएँगे? वही हमने क्या किया न्यू थ्री और न्यू टू के लिए क्या किया? एक्सपेरिमेंटल बैंड एनर्जी का इनका रेशियो निकाला। तो क्या किया? Nu two upon nu one नीचे हमारी कम एनर्जी वाली वैल्यू ऊपर ज़्यादा वाली, यानी कि न्यू टू की एनर्जी ज़्यादा होगी न्यू वन से। इसको हम E two upon E one भी कह सकते हैं और ई टू अपॉन बी और ई वन अपॉन बी भी बोल सकते हैं। और इनकी वैल्यूज़ हमने यहाँ पर पुट की, आपको पता है ई वन की वैल्यू सेवनटीन थाउज़ेंड थी ई टू की वैल्यू ट्वेंटी फोर थाउज़ेंड थी। इनका रेशियो जब हमने निकाला तो इनका रेशियो लाई किया 1.41 पे ओके अब हम क्या करेंगे? वही टेनाबे सुगेनो डायग्राम में हम हमारी वाई एक्सिस पे अपना कोऑर्डिनेट लिखेंगे। क्या लिखेंगे? देखिए मैं यहाँ पर लिख के दिखा रही हूँ। हमने क्या लिया? पहले हमने E one upon B लिया तो सपोज़ ये मेरा E one upon B है, क्योंकि ये वाले कोऑर्डिनेट पे हमारा जो कोऑर्डिनेट होता है ई अपॉन बी पे होता है, यहाँ वाला डेल्टा ओ अपॉन बी पे होता है। तो मैंने इस पॉइंट पे ई वन अपॉन बी लिया और इससे कितने का डिफरेंस लिया? 1.41 का डिफरेंस लेते हुए दूसरे पॉइंट पे E2 upon B लिखा ओके और यहाँ पर को मैंने कौन सी पोजीशन में लिया? Del two delta O upon B की क्या वैल्यू ली है? यहाँ पर डेल्टा ओ अपॉन बी की वैल्यू हमने क्या ले रखी है? टेन डी क्यू ओके तो यहाँ पर टेन डी क्यू पे हमने क्या किया? इनको ज्वाइन कर दिया। कुछ इस टाइप से जैसे पहले दिखाया था, कुछ ऐसे ही ज्वाइंट हुए और यहाँ से इन्होंने ट्रांजिशन दिखाया कि ये हमारा पहला ट्रांजिशन है, ये हमारा सेकंड ट्रांजिशन है ओके अब इनके रिस्पेक्ट में हम यहाँ पर को E1 और E1 upon B और E2 upon B की वैल्यू प्रिडिक्ट करेंगे तो हमको क्या मिला? E2 upon B की वैल्यू किसके इक्वल है? 33.90 E1 upon B की वैल्यू किसके इक्वल है? 24 अब हमें ये वैल्यूज़ अगर पता चल गई तो यहाँ पर है हम लोग बी की वैल्यू आसानी से निकाल सकते हैं। हम क्या करेंगे? यहाँ पर E2 की वैल्यू यहाँ पर E1 की वैल्यू पुट करेंगे और यहाँ पर से क्या निकालेंगे? बी की वैल्यू कैसे देखो, पहले हमने किसके लिए निकाली है? सेकेंड ट्रांजिशन के लिए। तो सेकेंड ट्रांजिशन की एनर्जी थी twenty four thousand upon B और ये किसके इक्वल हुई? 33.90 तो हमारी बी की वैल्यू किसके इक्वल होगी? 24,000 डिवाइडेड बाई सो सॉरी यहाँ पर होगा हमारा 24,000 ओफो। ये तो सेवनटीन हंड्रेड ही होगा सेवनटीन थाउज़ेंड तो देखो, ये वैल्यू किसके इक्वल हुई? हमने क्या किया? ट्वेंटी फोर थाउज़ेंड बी की प्लेस बी को ऊपर शिफ्ट किया थर्टी थ्री पॉइंट नाइन ज़ीरो को नीचे शिफ्ट किया। यहाँ से हमने कट किया तो वैल्यू हमारी बी की कितनी आई? Seven hundred eight per centimetre okay similarly अगर आप इसके लिए करेंगे फ़र्स्ट ट्रांजिशन के लिए फ़र्स्ट ट्रांजिशन की एनर्जी आपकी होती है सेवनटीन थाउज़ेंड डिवाइडेड बाय बी और इनका जो रेशियो आया था वो 24 आया था। अब आपने 24 को नीचे शिफ्ट किया बी को ऊपर शिफ्ट किया तो आपको जो बी की वैल्यू मिली कितनी मिली? 708 पर सेंटीमीटर ओके अब इनका आप एवरेज निकालिए, वो आपको एवरेज बी की वैल्यू मिल जाएगी। तो ऐसे हमको क्या है रैके पैरामीटर बी की वैल्यू मिली। सेम वही स्टेप्स हैं जो हमने आगे डिस्कस किए ओके तो रैके पैरामीटर की बात कर ली, अब हम लोग डेल्टा ओ की बात कर लेते हैं। हमें पता है डेल्टा ओ किसके इक्वल होगा? लीस्ट एनर्जी का जो ट्रांजिशन है उसके इक्वल। तो पहला ट्रांजिशन की एनर्जी आपको पता है कितनी बताई थी? सेवनटीन थाउज़ेंड तो जो आप अगर पहले ट्रांजिशन की एनर्जी 17,000 है तो डेल्टा ओ की एनर्जी भी कितनी होगी? 17,000 और आपकी Dq की Dq नहीं 10 Dq की भी एनर्जी कितनी होगी? 17,000 के इक्वल होगी। इतनी चीज़ क्लियर आई? अगर 10 Dq की एनर्जी 17,000 के इक्वल है तो Dq की क्या हो जाएगी? आपने 17,000 डिवाइडेड बाय 10 किया और आपको Dq की वैल्यू कितनी मिल गई? 1700 पर सेंटीमीटर। तो Dq की वैल्यू भी निकल गई, आसान था। अब हमको Nephelauxetic रेशियो यानी कि बीटा की वैल्यू निकालनी है। कैसे निकालते हैं? Beta is equal to B complex upon B ion. और आपको पता है बी कॉम्प्लेक्स तो आपने निकाला हुआ है 708 और सिमिलरली आप क्या है बी फॉर आयन निकालेंगे। आयन के लिए यहाँ पर पर्टिकुलरली आपका क्या था? क्रोमियम थ्री पॉजिटिव था। क्रोमियम थ्री पॉजिटिव के लिए रैके पैरामीटर की वैल्यू निकाली हुई है कितनी? Ten one one thousand thirty per centimetre. तो आपने टेन हंड्रेड थर्टी भी बोल सकते हैं, वन थाउज़ेंड पर सेंटीमीटर। आप यहाँ पर को पुट कीजिए, आपने इनकी वैल्यू को कट किया तो आपको बीटा की वैल्यू कितनी मिली? Zero point six eight seven. Beta की वैल्यू आपको पॉइंट में मिल रही है तो ये पॉइंट पे रहती है आपकी zero point eight seven, zero point six eight seven per centimetre. तो आपने यहाँ से बीटा की वैल्यू भी कैलकुलेट कर ली। तो बस इतने ही तो काम करना है, बिल्कुल सेम चीज आपने हर जगह करनी है, ठीक है। तो
कर लेंगे, बस यही चीज आपने करनी है, चाहे आप कोई भी कॉन्फ़िगरेशन लें, आपने यही स्टेप्स को फॉलो करते हुए आगे को प्रोसीड करना है, ठीक है। तो इतना हुआ। तो आज के लेक्चर पे हम इतनी चीजें डिस्कस करते हैं, आज के लेक्चर के लिए इतना इनफ रहेगा हमारे लिए। तो आज के लेक्चर पे हमने क्या चीज देखी, calculation of D Q B and beta, यानी कि हमारा क्या था Nephelauxetic रेशियो। तो होप आपके लिए लेक्चर हेल्पफुल रहे। तो अभी हम लेक्चर को यहीं पे फिनिश करेंगे, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर पे, तब तक के लिए बाय बाय।